प्रेदर्शकों नमस्कार आज के हिंदी समाचार बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है आईए सुनते हैं आज के मुख्य समाचार सेल रावकिला इस्पास सेंत्र के कॉंट्राक्ट सेल वर्क्स ने एक नया किर्थिमान स्थापित कर वितवर्ष 2023 में अब तक के सर्वुच सेवा अनुबंध आदेश दिया है सेल रावकिला इस्पास सेंत्र FIH ओरिशा होकी पुरुष विश्व कप ट्रॉफी का स्वागत करने के लिए तैयार और आजादी का अवरित महत्सप दो दश्मनों शूर्नी की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं पादमश्री डॉक्टर माया धर मान सेंग सेल रावकिला इस्पास सेंत्र RSP के कॉंट्राक्ट सेल वर्क्स CCW विभाग ने स्थापना के बाद से उच्चितम मूले के सेवा अनुबंद आदेश तेई कर एक नया रिकॉर्ड स्थापित किया है चालू वित्य वर्ष के पहले तीन तिमाही याने की दिसंबर 2022 तक 454.82 करोड रुपए के ओर्डर्स दिये जा चुके हैं जो RSP के इतिहास में अब तक का रिकॉर्ड है और्डर प्लेस्मेंट के वर्तमान दर को देखते वे आने वाले दिनों में 500 करोड रुपए की कुल राशी को भी पार करने की उमीद है उलेखनिय है कि नई इकाईयों के चालू होने के कारण सेवा अनुबंधों की आवशकता कई गुना बढ़ गई है और CCW, मूल संसाधनों और कम से कम प्रक्रियाओं के साथ नए अनुबंधों को अंतिम रूप देने की चुनौती के लिए तयार हो गया है नियमित एकाधिक सेवा अनुबंधों को एक साथ एकल इंडेंट में मिला दिया गया है और वार्शिक एवं द्वी वार्शिक अनुबंधों को द्वी वार्शिक अनुबंधों में बदल दिया गया है जिसके परणाम स्वरू बार-बार किये जाने वाले कारियों में कमी, प्रतिरोपीत कारे का दूर होना, शिग्र कारियों को अंतिम रूप देना और उत्पादक्ता और लाभप्रदता में व्रिधी शामिल है। सावधानी पूर्वक योजना और दोडशिता के साथ अनुबंद को अंतिम रूप देने तक का समय तीन साल पहले का 150 दिन की अपेक्षा घट कर वर्तमान में 70 दिन हो गया है, जो अनुबंद प्रक्रिया अनुकूलन और डिजिटली करण प्रणाली के कारण और भी कम होने की उमीद है, कॉंट्राक्ट सेल वर्क्स की इन उपलब्धियों ने सामाने रूप से सेल और विशेश रूप से आरसपी के लिए उत्पादक्ता और लापप्रदता बढ़ाने का मार्क प्रशस्त किया है, सेल रावकला इसपास सेंत्र आरसपी 14 जनवरी 2023 को विभिन्न कारक् निदेशक प्रभारी DIC RSP श्री अतनू भौमिक इसपास सेंत्र के में गेट के सामने स्थित शिल्पा कोनार्क प्रांगन में 14 की सुब़ वरिष्ट अधिकारियों ट्रेड यूनियनों के प्रतिनिधियों, कारेकारी संग और बड़ी संख्या में कर्मिचारियों की उपस् इसके बाद ट्रॉफी वाहन दस बचकर 20 मिनट पर सुबह बीजू पतनायक चौक सेक्टर 2 पहुंचेगा और वहां से सेक्टर 5 चौक की और बढ़ेगा, काफिला सुबह 10 बचकर 45 मिनट पर बीजू पतनायक होके स्टेडियम पहुंचेगा जहां सेल होके अकादमी के कैड इस प्रतिष्ठित ट्रॉफी का जबरदस्त स्वागत करेंगे, इसके बाद पूर्वाहन 11 बचकर 10 मिनट पर ट्रॉफी वाहन केंद्रे विद्याले से गुजर कर टेलीफोन भवन की और बढ़ेगा और पूर्वाहन 11 बचकर 20 मिनट पर राश्ट्रे ध्वच परिसर पहु पहुचेगी और दोपहर एक बचे सिविक सेंटर पहुचने से पहले दोपहर 12 बचकर 20 मिनट पर सेक्टर 8 चौक पहुचेगी जहां प्रतिष्ठित ट्रॉफी का स्वागत करने के लिए सांस्कृतिक कारेक्रमों की योजना बनाई गई है दोपहर 1.30 बचे राउकला हाउस चौक से वी आईपी चौक होते वे दोपहर 1 बच कर 50 मिनट पर सी आई एस फ बैरक पहुचेगा जहां वर्दी में सी आई एस फ करमियों द्वारा उसका आपचारिक स्वागत किया जाएगा पुरिशों के F.I.H. हौकी विश्वकप के 15 संसकरण की प्रतिष्ठित ट्रॉफी का जम कर स्वागत करने के लिए सभी राउकला वासियों से समारोह में शामिल होने का अनुरोद किया जाता है आजादी का अमरित महत्सव 2.00 समारोह के उपलक्ष में सेल राउकला इसपास सेंत्र ओडिशा के स्वातंतरता से नानियों इवं प्रख्याद व्यक्तित्वों पर समाचारों की कड़ी प्रसुत कर रहा है जिनमें आज के व्यक्तित्व हैं पद्मश्री डॉक्टर मायाध मायाधर मान सिंग का जन्म 13 नवंबर 1905 को खुरदा जिले के चलिका में पारीकुद टापू के पास नंदला बंगले में हुआ था उन्होंने ओडिशा के इतिहास पर निबंद कावे नातक लंबी कथात्मक कविताएं और साथ ही शोध लेख लिखे थे उनकी कविताओं मे रोमांस और रोमानियत की प्रचुरता की वजह से उन्हें ओडिया साहित्य में प्रेमी का कवी यानि की प्रेमी कवी की उपाधी दी गई थी उनकी कुछ उलेखनिये रचनाओं में कृष्णा, कमल नयना, कौनार का कविताएं शामिल हैं उन्होंने 1962 में ओडिया साहित्यर दस्तावेजी करण किया था, मान सिंग ने ओडिया साहित्य में विलियम शेक्स्पियर की रचनाओं को पेश किया था, उन्होंने हैमलेट और उथेलों का ओडिया नुवात किया था, प्रचिश्चित पाद्मश्री पुरसकार के विजहत्य डॉक्टर मान सिंग का 11 ओक्ट झाल